वार बागी 3 जैसी सूपर हिट एक्शन मुवी करने के बाद अब जुड़वा 3 में दिखाई देंगे टाइगर श्रॉफ जी हाँ आज बात करेंगे टाइगर श्रॉफ की अपकमिंग मुवी जुड़वा 3 के बारे में और साथ ही साथ इस मुवी में हमें कौन कौन से काश देखने को मिलेंगे और यह मुवी हमें कब तक देखने को मिलेगी आपको बता दे इससे पहले जुड़वा में सल्मान खान नजर आये थे जो 1997 में रिलीज हुई थी जो 90's की सूपर हिट मुवी में से एक है उसके बाद बाद करे जुड़वा टूकी तो यह मुवी 2017 में रिलीज हुई थी जिसमें वरुन धवन डबर रोल में दिखाई दिये थे जो बॉक्स आफिस पर सूपर डूपर हिट साबित हुई थी खबरों के मताबिक साजिया नाडिया डवाला एक बार फिर्स इस मुवी का थर्ड पार लाने वाले हैं जी हाँ हमें जल्द ही जुड़वा थरी देखने को मिलने वाली है बताया जा रहा है इस मुवी की कहानी पर काम सुरू कर दिया गया है और या मुवी पहले की तरह कॉमेडी रॉमान से भरपूर तो होगी ही साथ ही साथ इस मुवी में एक अलग टाइप की ट्विच्ट देखने को मिलेगी क्योंकि टाइगरस रॉफ एक्षन ही रो माने जाते हैं तो इस मुवी में कॉमेडी रॉमान्स के डबल डोस के साथ एक्षन भी देखने को मिलेगा जिसे देखकर काफी मज़ा आने वाला है तो वही बात करें स्टार कास्ट की तो इस मुवी में दुगनी नहीं बलकि तिगनी रोल में कास्ट किये गए हैं टाइगरस रॉफ वही बात करें मुवी एक्टरिस की तो लीड रोल में सारा अली खान, दिशा पटानी और तारा सुतारिया का नाम सामने आ रहा है जो मुवी में टाइगर के तीन अलग-अलग किरदार की प्रेमिका की भूमिका दिभाते हुए दिखाई देंगी लेकिन अभी तक इनोंने फिल्म में काम करने के लिए कुछ कहा नहीं है इस से यह लगता है कि मुवी देखने में कुछ वक्त लग सकता है इस मुवी को देखने के लिए आप कितना उताव ले हैं कमेंट में जरूर बताएं इस मुवी से जुड़ी कोई भी न्यूज आती है आपको जरूर बताए जाएगा वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दें